जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग मस्त होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कुछ इस तरीके के सवाल जिसमें आपको गुणा भाग जोड़ घटाव सारे ही चिन्ह दिखाई दे रहे हैं, तो आप इसको कैसे हल करेंगे। देखिए, सवाल चाहे भिन्न का रहेगा या तो सिंपल रहेगा, अगर आपको सारे चिन्ह दिखाई देंगे यानी कि गुणा का, भाग का, जोड़ घटाव का, तो सबसे पहले आपको भाग करना है। क्या करना है बच्चों? भाग करना है। और भाग करने के बाद गुणा करना है, और गुणा करने के बाद जोड़ करना है, और इसके बाद घटाव करेंगे। तो चलिए सबसे पहले भाग करेंगे। भाग कहाँ पे है? आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा कि भाग का चिन्ह है, यानी कि दो बट्टा तीन जो है सेम टू सेम छोड़ेंगे और गुणा का चिन्ह भी लगा देंगे। भाग करने का नियम ये होता है कि जो पहला वाला संख्या होता है इसको सेम टू सेम लिखते हैं, और जहाँ भाग का चिन्ह होता है उस जगह गुणा का चिन्ह करके और संख्या को पलटते हैं, यानी कि चार ऊपर जाएगा और तीन नीचे हो जाएगा। ये आपको पता होगा ये नियम, अगर आपको सिंपल भिन्नों का भाग आता होगा तो। अब देखिए चार से कट जाएगा, चार दूना आठ, और ये वाला दो से ये कट जाएगा। अब यानी कि आपके पास कितना बच गया, ऊपर बच गया सात और नीचे बच गया तीन और ये तीन, यानी तीन त्रिका नौ, प्लस का दो बट्टा में सात और माइनस का दो बट्टे में तीन। अब यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे जोड़ना है। अब जोड़ने का मतलब कि देखिए ये दोनों प्लस में है और ये वाला माइनस में है, तो पहले हम लोग जोड़ेंगे। जब इसका गुणा यहाँ कराएंगे तो सात सत्ते उनचास माइनस नौ दूनी अठारह, सॉरी प्लस नौ दूनी अठारह और बट्टे में सात नवा तिरसठ, और इसको सेम टू सेम लिखेंगे। जब उनचास में अठारह जोड़ेंगे तो ये आपका हो जाएगा कितना, नौ आठ सत्रह का सात, पाँच और एक छः, सड़सठ, और बट्टे में तिरसठ माइनस का दो बट्टा में तीन। अब ये आपका बन गया घटाव। अब आपको यहाँ पे भिन्न का घटाव करना है। जैसे आप भिन्न का घटाव करेंगे आपका आंसर हो जाएगा। ध्यान दीजिए, भिन्न घटाव में अगर तिरसठ और तीन का लसा लेंगे तो आपका तिरसठ ही आएगा और यहाँ पे सड़सठ रहेगा। आपको पता है कि अगर आप तिरसठ में भाग करेंगे तीन से तो इक्कीस आएगा और इक्कीस गुणा करेगा दो में तो हो जाएगा सड़सठ माइनस का इक्कीस दूना बयालीस और बट्टे में कितना हो जाएगा सिक्सटी थ्री यानी तिरसठ। तो यहाँ पे सड़सठ में घटाएंगे बयालीस तो यहाँ बचेगा कितना पच्चीस और बट्टे में तिरसठ, और यही आपका आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको कुछ इस तरह के Saral karane wala sawal भी बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगा। अब बच्चों मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद।